Assalamu alaikum Welcome to Ambitious Robotics NIT Solution This is me, your instructor Naila Atabhati Office Management के 28th lecture में आप सबको खुशाम देए Dear students, अब तक हम लोग ने इस इसको readout किया Excel में और हमने last lectures में इफ भी पढ़ लिया और इसके इलावा मुख्लिब मैंने आपको formulas करा दिये Hopefully आपने वो तमाम lectures देख लिये हैं अगर आपने नहीं देखे तो आप पहले वो lecture देखे उसके बाद ही आज का lecture देखेगा ताकि आपको problems face ना हो तो आज का lecture हम start करते हैं तो आज जो हम करेंगे इसमें Excel में हम लोग ने ये देखना है कि हम इस तरहां के criteria को कैसे follow कर सकते हैं using the nestative and if statement within if statement is called nestative if के अंदर एक और if लगाना उसको हम कहते हैं nestative जो लोग programming से relevant चीज़ें पढ़ चुके हैं वो if else को कहेंगे if else से भी हम कर सकते हैं तो उनसे भी कर सकते हैं तो आप हम इस इसको देखेंगे if के अंदर एक और if use करेंगे अगर आपको criteria कुछ इस तरहां से दिया गया हो कि ये score है criteria है अगर 90 से उपर है तो उसका grade A होगा 80 से 89 में है तो उसका grade B होगा 70 से 79 में है तो उसका grade C होना चाहिए और 60 से 69 में है उसका grade D होना चाहिए अगर 60 से below है तो उसका जो grade है वो क्या होना चाहिए F होना चाहिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच condition है तो हमने इस इसको इसके अंदर बनाएंगे यहां आएगा user सिर्फ अपने score डालेगा और यहां उसका grade शो हो जाएगा उसके लिए मैं एक पार्मूला लगाऊंगी equal if natural diffuse होगा if logical test हम देखेंगे कि यह जो score है greater than equal to 90 हो above 90 या equal to 90 है तो उसका grade क्या होना चाहिए A होना चाहिए और उसके else case के अंदर हम एक और if लगा देंगे कि अगर यह जो score है वो greater than equal to आपका 80 है तो उसका grade क्या हो जाना चाहिए B हो जाना चाहिए उसका else एक और लगाएंगे if अगर यह test score greater than equal to 70 है तो ठीके? अच्छा हम इसी चिसको देख रहे थे और अगर इसका यह है तो हम इसका जो score है वो हम रख लेंगे A भी हो गया, B भी हो गया अब हम क्या कहेंगे? C ठीके? उसके else में एक और if लगेगा if अगर जो आपका score है वो greater than equal to आपके 60 है तो आपका grade क्या हो जाना चाहिए? D हो जाना चाहिए ठीके? else case में below 60 है तो आपका grade जो criteria के मताबिक था वो क्या होना चाहिए? F हो जाना चाहिए ठीके? यह आपकी if close एक यह दूसरी यह तीसरी ठीके? यह आपको grade दिखा रहे है below 60 वालों को देखें FF दिखा रहे है और अपर में आपका जो 7C में दिखा रहा था यह आपको उसके recording दिखा देगा ठीके? अगर आपको यह समझ नहीं आया इसको दुबारा देखें revise कर के देखें ताके यह आपको समझ आ दे थोड़ा complicated सा लगता है बट यह बहुत आसान है अगर आप उसको समझ लें आज की lecture के लिए इतना काफी इंशाला आगरे lecture मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफ